Hello students, I hope you all are good. So आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए एक न्यू वीडियो साइंस के लेसन नंबर थ्री की, जिसका नेम है tooth and microbes. सो ये जो लेसन हम पढ़ रहे हैं इसमें हम Teeth के बारे में पढ़ रहे हैं। Teeth किससे रिलेटेड सारी चीजें कि हमारे कितने टाइप्स के Teeth होते हैं, क्या यूज होता है। और मैंने आपको कई चीजें बताई है। मैंने ऑलरेडी अब ऐसे तो आपको इस लेसन के टू पार्ट्स प्रोवाइड करा चुकी हूँ, जिसमें फर्स्ट पार्ट में तो मैंने आपको बेसिक इंट्रो दिया था tooth के बारे में एंड ये tooth का क्या यूज होता है, कैसे हम उसको अपने tooth को प्रोटेक्ट कर सकते हैं एंड कई चीजें बताई थी। एंड now second part में मैंने आपको Teeth के टाइप्स बताए थे। चार तरह के Teeth होते हैं हमारे माउथ में एंड उन सबको फर्स्ट पार्ट में हमने परमानेंट एंड मिल्क Teeth ये सारे ये सब पढ़ा था एंड सेकंड पार्ट में टाइप्स ऑफ Teeth पढ़े थे। सो, दोनों ही वीडियो में मैंने काफी यूनिक टॉपिक, दोनों ही नए नए टॉपिक पढ़ाए हैं। इफ अगर आपने नहीं देखी है सो मैं तो आपसे यही रिक्वेस्ट करूंगी कि आप देखिए, because अगर आप नहीं देखेंगे तो आपको समझ नहीं आएगी। टूथ से Teeth से रिलेटेड अगर आप नॉलेज गेन करना चाहते हो तो हम पूरी नॉलेज गेन करें, not limited कि थोड़ा ये वाला पार्ट देखा। It's okay अगर आपने मेरा फर्स्ट टाइम यही वाला पार्ट देखा है, बट आफ्टर that आप इसके बाद जाके मेरे फर्स्ट एंड सेकेंड पार्ट देख सकते हैं। वैसे दोनों की लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा रखे है, आप वहां से लिंक क्लिक करके वीडियो आपको मिल जाएगी जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे। सो, जो न्यू टॉपिक है उसमें structure of a tooth, tooth के स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ेंगे। Tooth के तीन मेन पार्ट्स होते हैं, क्रोन, नेक एंड रूट। Tooth के कितने पार्ट होते हैं? तीन, क्रोन, नेक एंड रूट। अब क्या होता है, कैसे मतलब कैसे तीन पार्ट होते हैं वो सब हम बताती हूँ मैं आपको इसलिए। The portion of the tooth seen above the gum is called the crown. जो दांत का पार्ट हमें टूथ का दिखता है ना, क्रोन, उसे कहते हैं क्रोन। गम के ऊपर जो Teeth आपको दिख रहा है ना वो है crown. The crown is covered by enamel. जो क्रोन है ना हमारा वो किससे कवर हो रखा है? इनेमल। इनेमल वो जो व्हाइट कलर का सब्सटेंस होना है, जो हमारा Teeth व्हाइट कलर का रहता है वो इनेमल है, जो कि सबसे हार्डेस्ट सब्सटेंस है हमारी बॉडी का। उसके नीचे आता है डेंटाइन। क्या आता है? डेंटाइन। ये भी हार्ड होता है बट इनेमल जितना हार्ड नहीं होता, but not as hard as enamel. Enamel जितना हार्ड नहीं होता। Inside the dentine is a soft part called pulp. Dentine के अंदर एक सॉफ्ट पार्ट होता है जिसे हम क्या बोलते हैं? Pulp. It has nerves and blood vessels that continue down to the root. उस पल्प के अंदर नर्व्स होती हैं, ब्लड वेसल्स होती है जो हमारी रूट तक कंटिन्यू रहती है, नीचे तक होती है बिल्कुल। The portion of teeth inside the gum is called the root. Gum के अंदर जो पोर्शन होता है ना Teeth टूथ का हमारा, उसे बोलते हैं रूट, जो हमें नहीं दिखता। The soft tissues that surround the base of the tooth is called the gum. जो सॉफ्ट टिश्यूज होते हैं जो बेस को जकड़े रखते हैं हमारे टूथ के, उसे बोलते हैं गम।
The nerves of blood vessel nourish the dentine. जो नर्व्स होती है ब्लड वेसल की, वो डेंटाइन को क्या करती है? नरिश। तो नीचे जो आपको स्ट्रक्चर दिख रहा है ना, इस तरह का हमारा टूथ का स्ट्रक्चर होता है। जो ऊपर वाला पार्ट हमें दिख रहा है वो होता है क्रोन, जो उसके बीच का पार्ट होता है वो होता है नेक्स्ट, एंड उसके अंदर तक का बिल्कुल रूट। ये जो आपको दिख रहा है पिंकी पिंक सा जो दांत को जकड़े हुए, इसे बोलते हैं गम। जो व्हाइट सब्सटेंस है ये है इनेमल। उसके नीचे हमारा हमने बताया था क्या आता है, डेंटाइन, एंड डेंटाइन के नीचे आती है पल्प। पल्प के अंदर नर्व्स होती हैं, है ना। तो ये जो दिख रही है आपको इस तरह से ये बनी हुई, ये हमारी नर्व्स है। Now your next topic is toothache क्या होता है। पहले तो ये जो वर्ड है टूथेक, इसी में इसका मीनिंग छुपा हुआ है। एक ए सी एच ई, एक का मतलब होता है दर्द, और टूथ माने दांत, मीन्स दांत में जो दर्द होता है। कैसे होता है? When we do not brush our teeth properly, bits of food from remain stuck to the teeth. अगर हम अपने ब्रश को प्रॉपरली Teeth, Teeth को ब्रश ना करें, अच्छे से ब्रश ना करें, तो जो फूड के छोटे-छोटे बिट्स होते हैं हमारे दांतों में फंस गए होते हैं, वो वैसे ही रह जाएँगे। धीरे-धीरे उसमें बैक्टीरिया ग्रो होगा। Bacteria start growing on this food. In food पे बैक्टीरिया ग्रो करना स्टार्ट करेंगे and form a sticky yellow layer called plaque. एक येलो कलर की लेयर क्रिएट होनी शुरू हो जाएगी जिसे हम प्लेक कहते हैं। तो टूथेक में भी हो सकता है, जितने भी आप मेरे व्यूअर्स होता है, हो सकता है कहीं किसी भी कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जिन्होंने नहीं टूथेक को देखा होगा, मतलब कभी भी फील नहीं करा होगा, एंड कुछ ऐसे होंगे जो टूथेक को एक्सपीरियंस कर चुके हैं और उसका कारण भी उन्हें पता होगा कि ब्रश प्रॉपरली ना करने के लिए कारण उनको ये दर्द फेस करना पड़ा है। These bacteria break down the food particles and produce an acid. ये जो बैक्टीरिया होते हैं ये हमारे फूड को ब्रेक करते हैं, पार्टिकल्स को, और एक एसिड क्रिएट करते हैं। ये एसिड ईट करते हैं इनेमल एंड मेक करते हैं होल, मतलब जो इनेमल व्हाइट कलर का सब्सटेंस होता है ना, उसको खाते हैं और वहां पे एक होल क्रिएट करते हैं जिसे हम कैविटी बोलते हैं। When these bacteria reach the nerves through dentine, जब ये बैक्टीरिया नर्व्स तक पहुंच जाते हैं ना, बिल्कुल अंदर तक डेंटाइन एंड पल्प के, तो हमें हर्ट होने लगता है, दर्द होने लगता है, उसको कहते हैं toothache. Other the tooth problems are, और भी कई प्रॉब्लम्स होती है दांतों की, जैसे फाउल स्मेल, मुंह से स्मेल आना माउथ से, लॉस ऑफ Teeth, Teeth टूट जाना, स्टमक डिसऑर्डर, Stomach disorder means पेट खराब रहना, प्रॉब्लम रहना, डाइजेशन नहीं होना प्रॉपरली, क्योंकि जब हमारे माउथ में जर्म्स लगे होंगे, टूथ में जर्म्स लगे होंगे, तो क्या होगा, फूड भी उससे के साथ मिक्स होके वही अंदर जाएगा, तो अंदर हमारे डाइजेशन प्रोसेस में भी प्रॉब्लम क्रिएट होगी। तो ये था आपका structure of tooth and toothache. Next video में मैं आपको how to have healthy teeth, अब हम अपने दांतों को हेल्दी कैसे रख सकते हैं, it means अब हमें ये जो प्रॉब्लम है हमें दिख रही है, ऐसे कीड़े लग जाना, इसको हम स्टॉप कैसे कर सकते हैं, कैसे रोक सकते हैं कि हमारे दांतों में कीड़े ना लगे, कैविटी ना हो, दर्द ना हो, जिससे इन सबसे हम बच सके। तो इसका सॉल्यूशन मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। I hope जो मैं, हमने आज, आज प्रॉब्लम आपका डिस्कस करी है वो प्रॉब्लम आपको समझ आई होगी। इफ अगर आपको कोई सॉल्यूशन लगता है कि हाँ हमें ये हमें ये फॉलो करना चाहिए, हमारे दांतों को कीड़े नहीं लगेंगे या टूथेक नहीं होगा, दर्द नहीं होगा, इनसे हम बच सकते हैं, तो अपने सॉल्यूशंस आप कमेंट सेक्शन में मुझे बताएंगे। सो, आज के लिए इतना ही, यहीं पे मैं वीडियो कंप्लीट करती हूँ, एंड करती हूँ। अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो जल्द से जल्द वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, एंड क्या करना है उसी पहले चैनल को सब्सक्राइब करना है ताकि आने वाले समय में जो भी वीडियोस अपलोड करूँ वो आपको मिलती रहे। So thank you for watching my video students, and one more important thing, don't forget to subscribe my channel.